Nilanjan News में आपका स्वागत है। हम रखते हैं हर खबर पर नजर और देते हैं आपको पूर्ण, नवीनतम और विश्वसनीय खबर। भारतीय जनता पार्टी ने पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी सरकार पर बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह के होने वाले कार्यक्रम के लिए जगह नहीं देने का आरोप लगाया है। मामले को लेकर बीजेपी का कहना है कि उन्होंने अमित शाह के कार्यक्रम के लिए कोलकाता में कई जगहों के लिए आवेदन किया था, लेकिन उनके कार्यक्रम के लिए कोई जगह तय नहीं हो पाई है। आपको बता दें कि इसके पहले पश्चिम बंगाल सरकार ने उस ऑडिटोरियम की बुकिंग कैंसिल कर दी है, जहां राष्ट्रीय स्वयंसेवक के प्रमुख मोहन भागवत भाषण देने वाले थे। कार्यक्रम के आयोजकों को ऑडिटोरियम की बुकिंग के कैंसिल होने की जानकारी मौखिक तौर पर ही दी गई थी। महाजाति सदन कोलकाता का एक प्रमुख ऑडिटोरियम है। सदन के प्रशासन ने उस बुकिंग को कैंसिल कर दिया है, जिसमें अक्टूबर में होने वाले एक कार्यक्रम में मोहन भागवत भाषण देने वाले थे। उल्लेखनीय है कि शाह 11 से 13 सितंबर के बीच पश्चिम बंगाल के दौरे पर जा रहे हैं। उनके कार्यक्रम के लिए 12 सितंबर को नेताजी इंडोर स्टेडियम बुक किया गया था। हालांकि बाद में किसी वजह के चलते कार्यक्रम करने की अनुमति नहीं मिली। इसके बाद बीजेपी के नेताओं ने ममता सरकार पर आरोप लगाया कि वो हर एक मुद्दे पर राजनीति खेल रही है। इसी के चलते अमित शाह के कार्यक्रम के लिए जगह नहीं दी गई। गौरतलब है कि इसी साल जनवरी में कोलकाता पुलिस ने संघ प्रमुख मोहन भागवत को शहर में रैली करने से भी रोक दिया था। पुलिस ने इस रैली को रद्द करने के पीछे सुरक्षा कारणों का हवाला दिया था। हालांकि कोलकाता हाई कोर्ट ने मोहन भागवत को कोलकाता ब्रिगेड परेड ग्राउंड में रैली करने की इजाजत दे दी थी। वहीं दिसंबर 2014 में विश्व हिंदू परिषद की रैली को भी परेड ग्राउंड में करने से पुलिस ने रोक दिया था। यहाँ भी मोहन भागवत भाषण देने वाले थे।